नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel budget tour and travel के अंदर। और दोस्तों आज हम आए हैं अजमेर के जतोई दरबार के अंदर। जी हाँ दोस्तों, ये एक टेम्पल है जो कि सिंधी समाज द्वारा बनाया गया है और बहुत ही सुंदर टेम्पल है दोस्तों। और बहुत ही कम लोगों को इसके बारे में मालूम है कि अजमेर में इस तरह का भी कोई मंदिर है। लेकिन दोस्तों अजमेर में ये जो मंदिर है बहुत ही सुंदर मंदिर है दोस्तों। और जब आप अजमेर आए या आप अजमेर के ही अगर आप रहते हैं तो आप इस मंदिर को ज़रूर विजिट करिए दोस्तों। दोस्तों इस मंदिर की जो लोकेशन है वह बजरंगगढ़ से मात्र 3 मिनट या 4 मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पर ही है, यानी बहुत ही पास ही स्थित है दोस्तों ये बजरंगगढ़ के। तो जब भी आप बजरंगगढ़ सुभाष उद्यान और जो है बारादरी विजिट करें तो इस मंदिर को आप उस समय जरूर विजिट करें दोस्तों। दोस्तों इस मंदिर में जो है एंट्री बिल्कुल फ्री है दोस्तों, और ये मंदिर वीक में 7 डेज ही ओपन रहता है, यानी कि आप कभी भी इस मंदिर के अंदर विजिट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसका जो टाइमिंग है वह है मॉर्निंग में 6 से 1 बजे तक और शाम को 4 से 9 बजे तक है दोस्तों। तो ये दोस्तों बीच में दोपहर का जो समय है 1 से लेकर 4 बजे तक का, उस समय ये मंदिर बंद रहता है। तो प्लीज़ उस समय इस मंदिर को आप विजिट करना अवॉइड करें, आप दर्शन नहीं कर पाएंगे दोस्तों। दोस्तों मंदिर का पहला अट्रैक्शन ये जो है शिव प्रतिमा है, और ये प्रतिमा काफ़ी ऊंची है और इसके बैकग्राउंड के अंदर जो है ऐसा लग रहा है जैसे कि जो भगवान शिव है कैलाश पर्वत पर बैठे हों और वहाँ से जो है पीछे से जो है दूध की सहज धाराएं निकल रही हैं। दोस्तों इस प्रतिमा के पास ही एक आर्टिफिशियल छोटी सी गुफा बनाई गई है और उस गुफा के अंदर आप शिव जी के जो ज्योतिर्लिंग हैं उनके दर्शन कर सकते हैं, यानी उनके मोमेंटम वहाँ रखे हुए हैं, उनके मोमेंटम को वहाँ विराजमान किया गया है। काफ़ी सुंदर ये गुफा है दोस्तों, तो आप इसे भी विजिट कर सकते हैं जब आप यहाँ आए।
दोस्तों यहाँ से मंदिर के नीचे की ओर एक रास्ता जाता है और ये रास्ता इस तरह से बना हुआ है जैसे कि आप जो होते हैं पत्थर उनके ऊपर चल रहे हो, उस तरह का ये रास्ता बना हुआ है। तो आप जब इस पर नंगे कदम चलेंगे तो आपको लगेगा कि आप एक पत्थरों के ऊपर चल रहे हैं, उस तरह का आर्टिफिशियल रास्ता बनाया हुआ है। और ये रास्ता जाता है वैष्णो देवी की जो गुफा है, यानी यहाँ के सेकेंड अट्रैक्शन के ऊपर। दोस्तों ये गुफा भी जो है वैष्णो मंदिर का जो मंदिर है उसी गुफा की तर्ज पे बनाई गई है, यानी कि उसी का ही ये एक प्रकार से रूप है। उस तरह का ही रास्ता, आर्टिफिशियल रास्ता यहाँ पे बनाया गया है। तो आप जब यहाँ आएंगे तो आप इस गुफा में से जाके माता वैष्णो देवी के दर्शन भी यहाँ कर सकते हैं। माता वैष्णो देवन की जो है प्रतिमाएं अंदर विराजमान है दोस्तों। तो चलिए अब अंदर चलते हैं और देखते हैं किस तरह से वह प्रतिमाएं विराजमान है। और दोस्तों ये है इस मंदिर का सबसे मुख्य अट्रैक्शन, जो कि ये है झूलेलाल साहिब की 21 फुट की मूर्ति। ये जो प्रतिमा है दोस्तों ये 21 फीट की है और ये काफ़ी सुंदर प्रतिमा है दोस्तों, जो कि इस मंदिर के जो रंग रूप है इसके अंदर चार चांद लगा रही है। काफ़ी अच्छी लग रही है प्रतिमा, आप इसे देख सकते हैं, ये कितनी सुंदर प्रतिमा लग रही है दोस्तों।
दोस्तों एक रिक्वेस्ट ज़रूर हम यहाँ पे आपको इस वीडियो के माध्यम से करना चाहेंगे कि जब आप भी कोई ऐसी जगह या टेम्पल जो है विजिट करें जहाँ की एंट्री निःशुल्क है, तो आप उसके दान पात्र के अंदर कुछ ना कुछ ज़रूर डालें। उसको आप भले एंट्री का हिस्सा मान कर ही वहाँ डालें, क्योंकि जो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो जो उनको मेंटेन करने के अंदर काफ़ी खर्च आता है दोस्तों। और हमारा जो छोटा सा दिया गया जो मनी है उसके द्वारा वो जो छोटा सा अमाउंट है उसके द्वारा काफ़ी हेल्प होती है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप जब जहाँ पर अपनी श्रद्धा अनुसार कुछ ना कुछ जरूर अर्पित करें दोस्तों। दोस्तों इसी मंदिर के अंदर जो है सिंधी समाज के जो संत हैं, स्वामी हैं, उनकी प्रतिमाएं भी विराजमान है और साथ में ही गुरुद्वारा साहिब वो भी यहाँ पर है। तो आप वहाँ जब इस मंदिर के अंदर विजिट करें तो आप ये भी दर्शन कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों एक और रिक्वेस्ट मैं आपसे यहाँ इस वीडियो के माध्यम से करना चाहूँगा दोस्तों कि जब भी आप इस तरह का कोई चैनल या वीडियो विजिट करें और अगर आपको वो चैनल और वीडियो पसंद आए तो आप उसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तों, क्योंकि ये जो वीडियो है इनको बनाने के अंदर काफ़ी एफर्ट लगता है दोस्तों, काफ़ी मेहनत लगती है। और जब आप इस तरह का लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते हैं तो हम लोगों को काफ़ी हिम्मत मिलती है और वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों ये था अजमेर के जतोई दरबार दोस्तों। और ये जो मंदिर है इसके अंदर मुझे जो खास बात लगी वो ये लगी कि दोस्तों इस मंदिर को काफ़ी अच्छी तरह से मेंटेन किया गया है, इसकी देखभाल काफ़ी अच्छे से की गई है दोस्तों। काफ़ी अच्छा मंदिर है, इसको जो बनाने के अंदर जो एफर्ट लगाए गए हैं काफ़ी अच्छे हैं दोस्तों और काफ़ी सुंदर मंदिर है दोस्तों। तो जब भी आप अजमेर आए दोस्तों या आप अजमेर रहते हैं दोस्तों तो इस मंदिर को ज़रूर विजिट करिए। यहाँ पर जब लोग जो है अजमेर घूमने आते हैं तो इस मंदिर को विजिट नहीं करते हैं दोस्तों मेरे हिसाब से, क्योंकि उन लोगों को पता नहीं है और इंटरनेट पर भी इसके बारे में काफ़ी कम इन्फॉर्मेशन मौजूद है दोस्तों। तो आप जो है हमारे वीडियो के द्वारा अगर आप इस मंदिर को विजिट करें तो हमारे जो वीडियो है इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। और thank you very much दोस्तों आपका इस चैनल से जुड़ने के लिए। Thank you.